तो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? ठीक है ना? तो बिल्कुल मस्त रहिए। आज की वीडियो में हम क्या देखने वाले हैं? आज की वीडियो में हम Colorimeter को देखेंगे। इससे पहले हमने पीएच मीटर देख लिया है, उसको बारे में अच्छे से समझ लिया है। अगर आपने अब तक वो वीडियो नहीं देखा है तो पहले उसे देख लीजिए, क्लियर कर लीजिए। बहुत सिंपल बताया है, जितनी हो सकी है उसे आसान भाषा में आपको बताने की कोशिश की है ताकि आप आसानी से समझ सकें। आज की वीडियो में हम Colorimeter को देखेंगे कि इसका काम क्या है, इसमें कौन-कौन से Component है और ये किस तरीके से काम करता है, वो सारी चीज़ें हम आज की वीडियो में जानेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। और आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, जितना हो सके वीडियो को आप लाइव देख लिया करिए, डाउनलोड करके मत देखा करिए। सिंपल सी बात है। आइए टॉपिक पर देखिए, सबसे पहले हम आपको वार्निंग दे दे रहे हैं, बोलने में कभी-कभी Colorimeter की जगह अगर कैलोरीमीटर हो गया, जो कि बहुत नॉर्मल लैंग्वेज है, हमने खासकर कैलोरी वर्ड यूज किया है, तो अगर गलती से Colorimeter की जगह कैलोरीमीटर हो जाए तो समझ जाइएगा, ठीक है। उसके लिए हमें ट्रोल मत करिएगा, डांटिएगा नहीं, ठीक। तो अब आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए, Colorimeter is an instrument which is used for the measurement the intensity of colour substance in a solution. यानी कि कहने का मतलब यह है कि कैलोरीमीटर एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो कि किसी सॉल्यूशन में कलर सब्सटेंस की कंसंट्रेशन को मेजर करने का काम करता है। उस सब्सटेंस की जो कलर सब्सटेंस पड़ा है उस सॉल्यूशन में, उसकी मात्रा को नापने का काम, उसकी मात्रा को मेजर करने का काम करता है, ठीक है। सिंपली बता रहा हूँ, वैसे भी समझिए। देखिए, अगर सिंपली समझना चाहें तो आप ऐसे समझ सकते हैं कि आपने कोई सॉल्यूशन लिया है, कोई कलर सॉल्यूशन लिया है, ठीक है, उसमें कोई कलर मिक्स है, ऐसा सॉल्यूशन लिया है। उस कलर सॉल्यूशन में कलर की, वो जो कलर आपने डाला है, कोई भी कलर मान लीजिए आपने पीला कलर डाला है, ठीक है, तो उस जो पीले कलर की उस सॉल्यूशन में जितनी मात्रा होती है उसको मेजर करने का काम आपका कैलोरीमीटर करता है। चलिए एक और तरीके से आपको डेफिनेशन बता रहे हैं, वो भी समझ लीजिए। देखिए, calorimeter is used to determine the concentration of known solute in a given solution by measuring its absorption of a specific wavelength of light. यानी कि सिंपल सा मतलब वही है कि कैलोरीमीटर का यूज किसी सॉल्यूशन में, किसी सॉल्यूशन में सॉल्यूट की कंसंट्रेशन को मेजर करने के लिए किया जाता है। अब कैसे किया जाता है वो समझिए। तो देखिए लिखा है, by measuring its absorption of a specific wavelength of light, यानी कि इस सॉल्यूशन में से लाइट गुजारी जाती है और उस लाइट को ये जितनी मात्रा में ये सॉल्यूशन एब्जॉर्ब करेगा उसी के बेस पे कहा जाता है कि इस सॉल्यूशन के अंदर इतनी सॉल्यूट की मात्रा है। अब देखिए, अब आप बहुत देर से कंफ्यूज हो रहे होंगे कि सॉल्यूट क्या है, ठीक है। सॉल्यूट ऐसे समझिए कि जो आपका पानी है वो आपका नॉर्मल पानी था, ठीक, उसमें आपने जो चीज़ मिलाया, जो कलर आपने मिलाया, वो कलर के पार्टिकल ही आपके सॉल्यूट हैं, ठीक है। मान लीजिए एक नॉर्मल पानी था, उस नॉर्मल पानी में आपने लाल रंग का कलर डाला और उसको मिक्स कर दिया, तो इसमें जो सॉल्यूट का पार्टिकल है वो क्या है, वो आपका वही लाल कलर है, ठीक। सिंपल सा मतलब पानी चीनी पानी होता है, तो जो पानी है वो तो आपका सॉल्यूशन हो गया, जो आप उसमें डालकर मिलाते हैं, जो चीनी डालकर मिलाते हैं वो क्या हो जाएगा, वो आपका सॉल्यूट पार्टिकल हो जाएगा। सॉल्यूट पार्टिकल मतलब किसी सॉल्यूशन में जो चीज़ भी, या ऐसे समझिए किसी पानी में जो चीज़ भी हम डालकर मिलाते हैं, जो भी मिला रहे हैं, जो उसमें घुल जा रही है, वही आपका क्या है, क्या है, वो आपका सॉल्यूट हो गया, ठीक। हम यहाँ बात कर रहे हैं तो यहाँ हम कलर जब भी लेंगे तो कोई कलर्ड सॉल्यूशन लेंगे, तो उस कलर्ड सॉल्यूशन की बात चल रही है, तो उसमें जिस भी रंग का कलर होगा, चाहे वो हरा हो, पीला हो, जिस भी रंग का हो, तो जो भी रंग का होगा वही उसका सॉल्यूट होगा। मान लीजिए पीला रंग का हुआ तो उसका सॉल्यूट पार्टिकल पीला कलर हो जाएगा। अगर हम सॉल्यूट को थोड़ा सिंपली डिफाइन करना चाहें मोटा मोटा, तो क्या कह सकते हैं, यही कह सकते हैं कि जो भी चीज़ को हम पानी में डालकर घोलते हैं, घोलते हैं, वही आपका क्या हो जाएगा, सॉल्यूट हो जाएगा। तो यहाँ पे जो बात चल रही है, तो यहाँ पे जो आपका कलर का मतलब जो भी रंग का आपने कलर उसमें डाला है वही आपके सॉल्यूट पार्टिकल हो गए। अब मैं आपको एक बार इसे समझा रहा हूँ, ध्यान से समझिएगा, इसे किसी दूसरे वे में मत ले लीजिएगा कि हाँ इस वे में ले लें तो यही चीज़ बताई थी तो यही आप तुर्रा पकड़ के बैठ जाएं, ठीक है। सिर्फ समझाने के लिए है, ध्यान से समझिएगा। जैसा अभी आपने डेफिनेशन में पढ़ा है उसी चीज़ को यहाँ प्रैक्टिकल कर लीजिए। प्रैक्टिकल आपने डेफिनेशन क्या पढ़ा, आपने यही पढ़ा कि Colorimeter क्या करता है, किसी सॉल्यूशन में सॉल्यूट की जो मात्रा होती है उसी को ये मेजर करता है। Colorimeter कैसे करता है, उसमें एक स्पेसिफिक वेवलेंथ की लाइट गुजारता है, जितनी मात्रा में उस सॉल्यूशन के द्वारा उस लाइट को एब्जॉर्ब कर लिया जाता है वही उसकी क्या हो जाएगी, उस सॉल्यूशन में प्रेजेंट सॉल्यूट की मात्रा हो जाएगी, सॉल्यूट की कंसंट्रेशन हो जाएगी। यही सिंपल सी बात ये आपका कौन कह रहा है, आपका Colorimeter की डेफिनेशन है। अब इसी चीज़ को हम देखिए कैसे समझ सकते हैं एक्सपेरिमेंट की बेस पे। मान लीजिए ये बीकर है, ठीक है, इस बीकर में कोई सॉल्यूशन किसी कलर का भरा है, मान लेते हैं, हम मानते हैं कि इसमें पीले कलर का सॉल्यूशन भरा हुआ है, ठीक है, तो हमने पीले कलर का इसमें सॉल्यूशन भर दिया, कोई डाउट? चलिए अब क्या करिए, इसमें एक विजिबल वेवलेंथ की लाइट को गुजारिए। विजिबल का मतलब होता है ऐसी वेवलेंथ की लाइट जो हमारी आँखों से, हमारी यानी कि ह्यूमन की आँखों से दिखाई दे। और हमें कितनी वेवलेंथ तक की लाइट दिखाई देती है, तो करीबन 400 से या कुछ जगहों पे 380 भी दिया रहता है। तो करीबन 400 से लेके 800 के बीच की जो लाइट का रेंज होता है, इतने वेवलेंथ की जो लाइट होती है वो आपकी विजिबल वेवलेंथ की लाइट के अंतर्गत आती है, ठीक है। तो हम इतने ही वेवलेंथ के बीच की लाइट को हम इसमें से गुजारेंगे। तो ये आपके एक्स्ट्रा ज्ञान के लिए है। नॉर्मली आप ऐसे समझिए कि ये आपका बीकर है, इस बीकर में सॉल्यूशन है पीले कलर का, ठीक है। मान लीजिए ऐसा आपने यहाँ से एक लाइट जलाया, कोई बल्ब जलाया, मतलब एक लाइट यहाँ से गुजारी। तो देखिए ऐसा मान के चलिए कि जो आपने इस साइड से लाइट भेजी है उनकी संख्या 10 है, ठीक है। अब 10 आपकी लाइट की किरणें, प्रकाश की किरण यहाँ से आई और फिर इस सॉल्यूशन के अंदर एंटर की, ठीक है। 10 लाइट की किरणें इस साइड से आई और इस सॉल्यूशन के अंदर एंटर की, और इस साइड से 10 की जगह 7 किरणें यहाँ से बाहर निकली, यानी कि 7 लाइट की रे यहाँ से बाहर निकली। तो इससे आपको क्या समझ में आया? इससे आपको ये समझ में आया कि यहाँ से 10 लाइट एंटर की थी, यहाँ से 7 लाइट बाहर निकली। इसका मतलब है कि इस सॉल्यूशन के द्वारा 3 लाइट को एब्जॉर्ब कर लिया गया है। तो यही चीज़ आपकी रूल क्या कहता है? रूल यही कहता है कि किसी सॉल्यूशन में से जब एक स्पेसिफिक, एक निश्चित वेवलेंथ की लाइट को गुजारा जाता है तो उस सॉल्यूशन के द्वारा जितनी मात्रा में, जितनी क्वांटिटी में लाइट को एब्जॉर्ब किया जाता है, उतनी ही मात्रा में उस सॉल्यूशन में सॉल्यूट की कंसंट्रेशन होगी। यही सिंपल सी चीज़ आपका रूल कहता है, वही चीज़ हो रही है। आप थोड़ा मोड़ा तो आप समझ ही रहे होंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा। देखिए प्यार से समझिए, देखिए सिंपल सी बात है, ऐसे तो लाइट को हम काउंट नहीं कर सकते, लेकिन हम ऐसा कह रहे हैं आपको समझाने के लिए कि जिस तरीके से कि हमने यहाँ से 10 लाइट गुजारी, मान लीजिए हमने 10 किरणें गुजारी यहाँ से, ठीक, और फिर वो जब इस सॉल्यूशन में इंटर की और इस साइड से जब बाहर निकली तो उन किरणों की संख्या 7 हो गई। तो इससे हमें सीधा-सीधा पता चल गया कि 3 किरणों को इस सॉल्यूशन के द्वारा एब्जॉर्ब कर लिया गया है। इसका मतलब है कि इस सॉल्यूशन में सॉल्यूट के पार्टिकल 3 हैं। ये हम नॉर्मली कह रहे हैं, ऐसा है तो है नहीं कि हम एकदम गिन के 3 पार्टिकल आप इसमें रंग डाल पाएंगे, ऐसा हो सकता है, मतलब 3 पार्टिकल रंग डाल पाएंगे। तो ये चीज़ें ऐसे नॉर्मली पॉसिबल नहीं है। ये मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा कि ये 7 10 गई, यहाँ से 7 बाहर निकली, इसका मतलब है कि 3 को किसके द्वारा एब्जॉर्ब कर लिया गया, इस सॉल्यूशन के द्वारा एब्जॉर्ब कर लिया गया। इसका मतलब है कि इस सॉल्यूशन के अंदर सॉल्यूट के पार्टिकल कुल 3 हैं।
इसी तरीके से मतलब इसी काम के लिए कैलोरीमीटर का यूज, सॉरी Colorimeter का यूज हम करते हैं। ठीक है, उम्मीद करता हूं आप बात समझ गए होंगे। और सुन लीजिए, जो आपका Colorimeter है इसे फोटोमीटर के भी नाम से जाना जाता है। Colorimeter को 1870 में, 1870 में इन्वेंटेड किया गया था। किसके द्वारा किया गया था? लुइस जे डुबोस्क। ठीक है, लुइस जे डुबोस्क के द्वारा इसे खोजा गया था। ये सिंपल सी बातें थी, अब जान लीजिए, जान लिया, माफ कीजिएगा। अब बात करते हैं इनके प्रिंसिपल की, ये किस प्रिंसिपल पर वर्क करते हैं। तो देखिए, ये दोनों प्रिंसिपल पर वर्क करते हैं, मतलब दो प्रिंसिपल को कंबाइन कर कर उस पर ये वर्क करते हैं, यानी कि बियर लॉ और लैम्बर्ट लॉ को मिलाकर एक लॉ बनाया गया और ये जो आपका Colorimeter है ये उसी के ऊपर वर्क करता है। पहले आप इन दोनों को इंडिविजुअल समझ लीजिए, फिर इनका मिक्सचर क्या हुआ था उससे हम समझाते हैं। पहले इंडिविजुअल समझिए। इंडिविजुअल में बियर्स लॉ का कहने का मतलब ये है कि according to this law the amount of light absorb is proportional to solute concentration present in solution. यानी कि सिंपल सा बियर्स लॉ का कहना ये था कि जो जितनी मात्रा में लाइट एब्जॉर्ब होती है वो उसके ऊपर डिपेंड करता है कि उस सॉल्यूशन में कितनी मात्रा में सॉल्यूट का कंसंट्रेशन है। यानी कि सिंपल सी बात है, यही कहना है कि जितनी मात्रा में लाइट एब्जॉर्ब होगी ये इसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कि उस सॉल्यूशन में कितनी मात्रा में सॉल्यूट की मात्रा है या सॉल्यूट की कंसंट्रेशन है। कंसंट्रेशन का मतलब समझ रहे हैं ना, मात्रा ही होता है एक तरीके से। तो बस यही सिंपल सी बात है कि बियर्स लॉ के अकॉर्डिंग उतनी मात्रा में ही लाइट एब्जॉर्ब होगी जितनी मात्रा में उस सॉल्यूशन के अंदर सॉल्यूट की कंसंट्रेशन होगी। इतना सिंपल हो गया, आप तो आप समझ ही गए होंगे। अब देखिए लैम्बर्ट लॉ क्या कहता है वो भी समझ लीजिए। लैम्बर्ट लॉ कहता है कि आपका according to this law amount of light absorb is proportional to length and well of thickness of the solution. यानी कि सिंपल सा कहना यह है इनका कि जितनी मात्रा में लाइट एब्जॉर्ब होगी ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कि जो सॉल्यूशन है उस सॉल्यूशन की लेंथ कितनी है और उसकी मोटाई कितनी है, थिकनेस कितनी है। देखिए बात कहीं ना, मोटाई का मतलब क्या होता है, ज़्यादा, ठीक है। अगर कोई देखिए ऐसे भी कह सकते हैं, अगर आपने एक गिलास पानी में चार गिलास चीनी डाल के घुमा दी, ठीक है, तो अब क्या कहेंगे आप, ये कहेंगे कि इस पानी में चीनी की कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा है, चीनी की थिकनेस बहुत ज़्यादा है। थिकनेस मतलब मोटाई, मतलब बहुत ज़्यादा मात्रा में आप, आपने इसमें चीनी डाल के हमको दे दी है। तो एक तरीके से थिकनेस का सेंस क्या हो गया, कंसंट्रेशन पे ही आ गया। तो सब लोग बतिया वही कह रहे हैं, बस घुमा फिरा के कह रहे हैं, आपको पागल बना रहे हैं। लेकिन आप ध्यान से देखेंगे तो किसी का कोई ऐसा खास अंतर नहीं है। आपने कैलोरीमीटर भी जो पढ़ा, मतलब Colorimeter, मैंने कहा था ना कहीं ना कहीं गलती हो जाएगी, कैलोरीमीटर बोल रहा।
तो जो आपने Colorimeter पढ़ा वहाँ पे भी वही चीज़ आपने पढ़ी थी कि जितनी मात्रा में सॉल्यूट के पार्टिकल किसी सॉल्यूशन में होंगे उतनी ही मात्रा में लाइट एब्जॉर्ब होगी। यही सिंपल सा कहना था। अब जरा लैम्बर्ट लॉ भी देख लिया आपने, आपका बियर्स लॉ भी देख लिया, अब इन दोनों को मिक्स करके जो बना था वो आप देख लीजिए, जिसके ऊपर आपका ये Colorimeter जो इंस्ट्रूमेंट है वो वर्क करता है। तो आइए उसे भी देख लीजिए। देखिए, उससे पहले एक बार और आप लैम्बर्ट लॉ समझ लीजिए कि लैम्बर्ट लॉ का यही कहना था कि अकॉर्डिंग टू this law, मतलब इस लॉ के अनुसार जितनी मात्रा में लाइट एब्जॉर्ब होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है कि अगर उस सॉल्यूशन की लेंथ क्या है, मतलब उस सॉल्यूशन की लंबाई क्या है, और उस सॉल्यूशन की थिकनेस क्या है, मोटाई क्या है। यानी कि सिंपल सा इनका भी वही कहना है कि जितनी मात्रा में लाइट एब्जॉर्ब होती है ये डायरेक्टली उसके ऊपर डिपेंड करती है कि जो सॉल्यूशन है उस सॉल्यूशन की लंबाई कितनी है और उस सॉल्यूशन में प्रेजेंट सॉल्यूट की मात्रा कितनी है, यानी कि थिकनेस कितनी है। यही चीज़ इन्होंने कही है, मैंने आपको समझा दी। अब इन दोनों के मिक्सचर से क्या रूल बना था, इन दोनों के मिक्सचर पे ही आपका Colorimeter वर्क करता है। अब इनके मिक्सचर का रूल समझिए। देखिए, हमने आपको स्टार्टिंग में बता दिया था कि जो आपका एक नॉर्मल कैलोरीमीटर है, Colorimeter है, वो आपका बियर्स एंड लैम्बर्ट लॉ के मिक्सचर पर, इन दोनों को मिला के जो बना है, इनके प्रिंसिपल पर वर्क करता है। वो प्रिंसिपल क्या है वो समझिए। The absorption of light transmitted through a medium is directly proportional to the concentration of medium. बात समझ में आई? यानी कि यहाँ पे भी कहने का मतलब यही है कि जो एब्जॉर्प्शन ऑफ लाइट है वो जब किसी मीडियम से गुजारा जाता है तो जो उनका एब्जॉर्प्शन है वो उसी के ऊपर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है कि उस मीडियम की कंसंट्रेशन कितनी है। यानी कि यहाँ पे भी कहने का सेंस सिंपल सा वही है कि अगर आपने किसी सॉल्यूशन में से लाइट को गुजारा तो वो जितनी मात्रा में लाइट को एब्जॉर्ब करेगा वो सॉल्यूशन, उतनी मात्रा में ही उसके अंदर सॉल्यूट पार्टिकल की कंसंट्रेशन होगी। यही चीज़ को ये लोग पचासों बार घुमा फिरा के किताबों में भी लिखा है और आपका हर जगह पे मेडिकल की भी किताबों में आप देखेंगे तो, क्योंकि ये मेडिकल का आपका ये एक चैप्टर है, अच्छा खासा चैप्टर है जहाँ पे इसके यूजेस बताए गए हैं, सारी चीज़ें बताई हैं, साथ ही साथ इनके फॉर्मूले को भी दिया हुआ है, अच्छे से डिराइव करके दिया हुआ है। सो वहाँ पे भी ऐसे ही चीज़ें बहुत ज़्यादा घुमा फिरा के दी हुई है। मैंने आपको जितना हो सकता था सिंपली बताने की कोशिश की है, फिर भी कोई डाउट होगा तो पूछ लीजिएगा, मैं अगली वीडियो में बता दूंगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ चीज़ें आपको समझ में आई होगी। आप जरा सा इनके Component के ऊपर भी देख लीजिए और ध्यान दीजिएगा, मुझे इतना टाइम लग रहा है इसकी वजह है कि मैंने आपको बहुत ज़्यादा ही एक्सप्लेन करने की कोशिश की है कि ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो समझने में। तो उम्मीद करूंगा कि आप समझेंगे, तो एक बार कमेंट ज़रूर करेंगे कि हाँ क्या हुआ, समझ आया या नहीं आया, जो भी हुआ। चलिए अब हम अपने Component को देखते हैं।
तो देखिए ये आपका पीएच मीटर की तरह कह सकते हैं, इतना छोटा सा नहीं है, थोड़ा इसका प्रोसेस और इसमें थोड़े कंपोनेंट की संख्या ज़्यादा है, तो आपको वो चीज़ें थोड़ी समझनी पड़ेगी। एक एक करके समझिए, बहुत सिंपल सी चीज़ है। पहले नंबर पे है लाइट सोर्स। इसका मतलब आप समझ ही गए कि लाइट सोर्स का मतलब वो लाइट का सोर्स है जहाँ से ये लाइट जाएगी, जो लाइट हम भेज रहे हैं। तो इसके बारे में जान लीजिए। ये लाइट सोर्स आपका लो वोल्टेज का होता है, विजिबल रेंज की लाइट होती है। विजिबल रेंज कहने से मतलब है कि वो चार सौ, चार सौ नैनोमीटर से लेकर 800 नैनोमीटर के बीच की वेवलेंथ की लाइट होती है। ठीक है, देखिए वैसे तो अगर बात की जाए तो हमें 400 मतलब 380 से लेके 750 तक के बीच की ही लाइट को हम विजिबल कर पाते हैं, देख पाते हैं, लेकिन कहीं-कहीं पे आपको 800 देखने को भी मिल जाता है। इस वजह से हम ये कह रहे हैं कि 400 से लेकर 800 नैनोमीटर तक की वेवलेंथ की लाइट जो होती है वो विजिबल के रेंज में आती है। ठीक है, तो मान लीजिए इत-, इसी के बीच की लाइट है। ठीक है, तो ये आपकी लाइट यहाँ से चली, ठीक है, आपने लाइट ऑन किया, यहाँ से लाइट चली। तो पहले नंबर पे रहता है स्लिट। अब कहेंगे ये स्लिट क्या है? स्लिट देखिए ऐसे समझिए, स्लिट क्या करता है, जो इसके साथ आ रही अनवांटेड प्रकाश है, अनवांटेड लाइट है, उस लाइट को स्लिट के माध्यम से रोका जाता है। ठीक है, यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे बीच में कटा हुआ पार्ट है, तो बस ऐसे ही समझिए कि कोई चीज़ है, या कहीं-कहीं पे मैं आपको एक दूसरा इमेज शो करने की कोशिश करूंगा जहाँ पे ऐसे गोला बना होता है, आपने कैसेट देखा है, तो बस ऐसे ही समझिए कि कैसेट की तरह रहता है और बीच में होल रहता है, ताकि सिर्फ बीम ऑफ लाइट जाए। बीम ऑफ लाइट से मतलब समझ रहे हैं, मतलब एक, अ, कह सकते हैं केंद्र में लाइट जाए, बहुत फैली हुई लाइट ना जाए, सिर्फ, अ, बीम में जाए। कुछ क्या ही वर्ड यूज करूं, एक सेंटर में लाइट जाए। ठीक है, तो बस वैसे ही इतनी ही जो मात्रा उसमें छुटी हुई है उसमें से आपका लाइट इंटर करता है, बाकी जो आपकी अनवांटेड लाइट है वो आपकी इंटर नहीं कर पाती है, यहीं से वो हट जाती है। इतनी बात समझ में आई। फिर वो आपका सेकंड नंबर पे लेंस है। इस लेंस के ऊपर ये आपकी लाइट पड़ती है, ये आपका कंडेंसर लेंस है, इसके ऊपर लाइट पड़ती है। ये क्या करता है, ये इस लाइट को गाढ़ा करने का, कंडेंस करने का काम करता है, इसको गाढ़ा करने का काम करता है, या कह सकते हैं इसको फैलाने का काम करता है। तो ये फिर यहाँ पे आती है, ये सिंगल लाइट यहाँ पे आती है और फिर यहाँ से फैल जाती है। ठीक, इसका कोई खास काम नहीं है। ये जो यहाँ से लाइट आती है वो इस पे पड़ती है और इसका काम क्या होता है, ये उस लाइट जो रे आ रही है उसको गाढ़ा करने का काम करता है, या कह सकते हैं उसको फैलाने का काम करता है, ये कह सकते हैं। ठीक है, फिर वो आपकी आती है इस फिल्टर के ऊपर। अब ये फिल्टर क्या करता है वो समझिए। देखिए ये फिल्टर जो है ये अलग-अलग तरीके के रंग बिरंगे कांच से मिलकर बना होता है, ग्लासेस से मिलकर बना होता है, ठीक है, पहली बात ये। और ये एक निश्चित वेवलेंथ की, एक स्पेसिफिक, एक सर्टेन वेवलेंथ की लाइट को ही अपने अंदर से गुजरने की परमिशन देता है। यानी कि इस फिल्टर को ऐसा बनाया ही गया होता है कि वो एक निश्चित वेवलेंथ की लाइट को ही अपने अंदर से गुजरने देगा, बाकी जो उससे ज़्यादा की या उससे कम वेवलेंथ की लाइट है उनको ये एब्जॉर्ब कर लेता है। अब आप बात समझ गए होंगे, समझ गए? यानी कि फिल्टर को जिस काम के लिए बनाया गया है बस वो वही काम करता है। अगर उससे ज़्यादा वेवलेंथ की लाइट आए, उससे कम वेवलेंथ की लाइट आए, तो ऐसे में वो उसको एब्जॉर्ब कर लेगा, अपने आस मतलब अपने अंदर से उन्हीं वेवलेंथ की लाइट को जाने देगा जिसके लिए उसे बनाया गया है। इतना क्लियर बता दिया अब तो आप समझ गए होंगे। मन में डाउट मत रखिएगा, मेरा ना चाहते हुए, मतलब मैं यही चाहता हूँ कि आप डाउट ना रखें, ठीक है। तो फिर ये आपकी यहाँ फिल्टर से ये फिल्टर हो गई लाइट, ठीक है। अब ये लाइट यहाँ पर आई, फिल्टर हो गई। अब ये क्यूवेट क्या है? क्यूवेट देखिए ऐसे समझिए, ये एक प्रकार का बीकर है जिसमें आपका सॉल्यूशन रखा हुआ है, उसी को यहाँ पे क्यूवेट कहा गया है, या कह लीजिए टेस्ट ट्यूब है, ठीक है। तो इसमें आपका वो सॉल्यूशन रखा हुआ है। अब इस सॉल्यूशन में से आपकी लाइट गुजरती है, ठीक है, यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, सेम प्रोसेस है। इसमें से आपकी लाइट गुजरती है और फिर यहाँ से क्रॉस कर जाती है। अब यहाँ पे आपको कुछ नहीं कहना है। अब इस सॉल्यूशन के द्वारा जो लाइट एब्जॉर्ब की गई होगी, क्योंकि अब आपको पता नहीं है, जो लाइट एब्जॉर्ब की गई होगी उसको ये जो फोटो सेल या कह लीजिए इसे डिटेक्टर भी कहा जाता है, वो इस लाइट को डिटेक्ट करके जो इस सॉल्यूशन में से क्रॉस करके लाइट बाहर निकल रही है, वो लाइट इस फोटो सेल या कह लीजिए डिटेक्टर के ऊपर पड़ती है और इसी को, इसी लाइट को ये डिटेक्टर मेज़र करके, ये जो आपका डिजिटल मीटर कह लीजिए या गैल्वेनोमीटर कह लीजिए, इसके ऊपर शो करता है। तब जाके हमें पता चलती है कि कितनी मात्रा में लाइट एब्जॉर्ब हुई है, यानी कि इस सॉल्यूशन के अंदर कितनी मात्रा में सॉल्यूट के पार्टिकल हैं। अब आप बात समझ गए होंगे। एक बार छोटा सा और बोलता हूँ, कहानी खत्म। देखिए यहाँ से लाइट गई, सॉल्यूशन के अंदर गई, बाहर आई, ये फोटो सेल या जो डिटेक्टर है इसके ऊपर पड़ी। तो अब इसी का काम है मेजर करने का, इसी का काम है मेजर करने का, ठीक है। तो ये इसको मेजर करती है और मेजर करके आपका डिजिटल मीटर के माध्यम से शो करती है कि हाँ इसका वेवलेंथ इतना मिला या इतना मिला। तब आप समझते हैं कि इस जो आपका ये आपका वैल्यू आएगा उसी के बेस पे आप जानेंगे कि कितनी मात्रा में सॉल्यूशन के द्वारा आपकी लाइट एब्जॉर्ब की गई। उसी बेस पे आप कहेंगे कि हाँ, इस सॉल्यूशन में इतनी मात्रा में सॉल्यूट के पार्टिकल हैं या सॉल्यूट हैं। यही सिंपल सी बात थी। नहीं समझ में आएगा तो डाउट में मत रहिएगा, अगली वीडियो में मैं आपको फिर से समझा दूंगा। तो आज के लिए बस इतना ही। कोई भूल चूक हो गई हो तो माफ़ कीजिएगा। वीडियो पसंद आएगी तो like share subscribe, tata bye bye. कोई दिक्कत नहीं, नहीं समझ में आएगा अगली वीडियो में मैं फिर से एक्सप्लेन करूंगा ही। तो ठीक है, मिलते हैं अगली वीडियो में। Tata bye bye.